हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखने वाले हैं 3 साल की बच्ची की kurti ki cutting. तो ये हमारा पेपर है, हम पेपर में ही cutting करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले पेपर को हमें इस तरह से फोल्ड करना है, क्योंकि पेपर की चौड़ाई ज़्यादा नहीं होती है, तो इसको हम इस तरह की लंबाई रखेंगे और इस तरह की चौड़ाई हम रखेंगे। तो इस तरह से हमने इसे फोल्ड किया हुआ है। तो आप देख सकते हैं, आप अगर कपड़े में करना चाहते हैं तो आप कपड़े में इसी मेथड से कर सकते हैं। तो चलिए हम इसकी अब cutting शुरू करेंगे। तो सबसे पहले इसका हम चौड़ाई देख लेंगे। तो इसकी चौड़ाई है हमारी 10 इंच और इसकी लंबाई हम नाप लेंगे तो ये है पूरी हमारी 26 इंच। तो इस तरह से हम इसकी लंबाई को नापेंगे और हम अपनी लंबाई के अकॉर्डिंग ही इसमें निशान लगाएंगे। तो मेरे, मैं कुर्ती बना रही हूँ, उसकी लंबाई है 25 इंच, तो मैं 25 इंच पर निशान लगाऊंगी और इसका बचा हुआ कपड़ा हमारा फोल्डिंग के लिए हो जाएगा। तो इसी निशान को मैं सीधा कर देती हूँ इस तरह से, और ऊपर की साइड में मैं आधा इंच का निशान लगाऊंगी, तो इसको भी मैं सीधा कर लूँगी। ये हमारा silai के लिए हो जाएगा। तो अब हम लगाएंगे इसके शोल्डर का निशान। तो इसका शोल्डर है 9 इंच, तो मैं 9 इंच को इस तरह से फोल्ड करूँगी। तो इसके जो बीच का हिस्सा आएगा उससे मैं इसका शोल्डर बनाऊंगी, क्योंकि पेपर हमारा 2 परत में है और ये आगे का हिस्सा है, इसलिए मैं इसमें 1 इंच एक्स्ट्रा देकर इसे 4 चौथाई भाग में इसका शोल्डर बनाऊंगी। तो मैंने इसमें लगाया है 4.5 इंच पर निशान। तो अब जो 4.5 इंच पर हमारा गला और मुड्ढा होगा वही निशान हमारा मुड्ढे के लिए होगा। तो इस तरह से हमने 4.5 इंच से गला और कंधा के निशान लगाया है और वही निशान हमने आर्म होल के लिए भी लगाया है। तो इस तरह से इसे हम बराबर कर लेंगे इस निशान को। तो हमारा इतना बनकर कंप्लीट हो चुका है। तो आर्म होल हम गले के लंबाई के हिसाब से ही बनाएंगे। तो हम गला बनाएंगे। गला क्योंकि बच्ची का बना रहे हैं इसलिए हम ये बनाएंगे पौने दो इंच का। तो इसकी लंबाई अपने अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं। आप चाहें तो इसे 4 इंच, 3 इंच या 4.5 इंच भी कर सकते हैं, पर मैंने इसे 2.5 इंच का बनाया है। तो इस तरह से मैंने गला निकाल लिया है।
और इसकी हम डीपली गहराई नहीं देंगे, कुछ इस तरह से गहराई देंगे। एक इंच हम यहाँ से लेंगे और इस तरह की से हम गोलाई देंगे। तो अब हम इसकी लंबाई में सात इंच पर एक निशान लगाएँगे। ये निशान हमारा होगा कमर का। तो आप ये याद रखें कि शोल्डर के पास से रखेंगे इंची टेप और नीचे की साइड सात इंच पर एक निशान लगाएँगे, ये इस तरह से। अब इसी निशान को हम सीधा कर देंगे, ये इस तरह से। ये हो गया हमारा कमर का निशान, ये देख सकते हैं आप। अब अब हम ऊपर की साइड फिर से इंची टेप रखेंगे और अब एक निशान लगाएँगे हम बारह इंच पर, इस तरह से। इंची टेप को सीधा रखना है और हम बारह इंच पर एक निशान लगाएंगे, ये देख सकते हैं आप। और इस निशान को भी हम सीधा कर देंगे। तो क्योंकि ये बच्चे का है, ये हिप साइज़ का निशान है, तो हमारी जो कमर होती है वो होगी सात इंच पर और हमारा बच्चे की हिप साइड होगा वो होगा बारह इंच पर। इस तरह से हम इसकी cutting करते हैं। तो अब हम इस निशान को भी सीधा कर देते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही इजी बनाना है। यही मेथड आप कपड़े में भी अपनाकर कुर्ती की cutting कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप, हमने ये कर दिया है। तो जो हमारा हिप साइज़ है वही हमारा चेस्ट का साइज़ होता है। तो हमने इसीलिए पहले निशान नहीं लगाया था क्योंकि बच्चे हैं, बच्चों में चेस्ट का निशान नहीं होता है। तो हिप साइज़ के अनुसार ही हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो हिप साइज़ में हमने लगाया है सात इंच का, तो वही साइज़ हम ऊपर की तरफ लगाएंगे। कमर हमारी छः इंच की है। तो अब हम इस निशान को मिला देंगे। आप हिप साइज़ की नाप लेकर भी लगा सकते हैं। तो ये हो गई हमारी ऊपर की cutting. अब इसमें हम हल्का सा घेरा देंगे, नीचे की साइड तिरछी रखेंगे इंची टेप और लीन लाइन बना देंगे इस तरह से, आप देख सकते हैं। तो ये हमारी कंप्लीट कुर्ती की cutting हो चुकी है। अब इसमें हम silai मार्जिन के लिए भी एक एक इंच का निशान लगाएंगे और इन्हीं निशानों को हम मिला देंगे इस तरह से। इन निशानों को हम मिला देंगे नीचे तक। ये हमारे नीचे भी फोल्डिंग के लिए हो जाएंगे। तो अब हम इसकी cutting कर देंगे।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और ऊपर की साइड से हम इसे तिरछी कटिंग करेंगे। ये देख सकते हैं आप, हमारी कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। कुछ इस तरह से बनकर तैयार होगी। सिलने के बाद ही बहुत ही खूबसूरत बनती है। और आप चाहें तो इसमें निशानों की जगह कट लगा सकते हैं, पर मैंने पेपर में किया है तो मैंने कटिंग में कट नहीं लगाए। तो ये हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग की थी, तो अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो देख सकते हैं आप, इसमें हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। पेपर को हमें फोल्ड करके रखना है उसी तरह से, और गले का हिस्से में हमें थोड़ा सा बदलाव करना है। पीछे के गले के अकॉर्डिंग आगे का गला थोड़ा बड़ा होता है, तो इसलिए हम पीछे के गले को एक इंच छोटा करेंगे इस तरह से। तो इस तरह से हम गोलाई दे देंगे। ये हो गया हमारा पीछे का गला। और इसी वही सेम मेथड हमारे आर्मोल यानी मुड्ढे में होता है। उसमें हम आधा इंच लूजिंग देंगे। पीछे का हमारा आधा इंच मुड्ढा बड़ा होता है। इस तरह से आप चाहें तो इसमें आस्तीन लगा सकते हैं, अगर नहीं चाहें तो आप नहीं लगा सकते हैं। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे इस तरह से। तो फाइनली हमारे दोनों पल्लों की कटिंग हो चुकी है। आप कपड़े में यही मेथड अपनाकर सिलाई कर सकते हैं। आप चाहें तो इन निशानों में भी कट्स लगा सकते हैं, बट मैंने कपड़े में कटिंग किया है इसलिए मैं इसमें निशान नहीं लगा रही हूँ। तो हमारे दोनों पल्लों की कटिंग कुछ इस तरह से कंप्लीट हो चुकी है। आप चाहें तो इसे आस्तीन भी लगा सकते हैं कपड़े में बनाकर, नहीं तो अब ऐसे ही बच्चों की कमीज़ सुंदर लगती है। तो देखिए फाइनली हमारी कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमें बहुत ही मोटिवेशन मिलता है। एक लाइक तो ज़रूर करें दोस्तों। अगर आपको यही कटिंग कपड़े में सिलाई के साथ सीखनी है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद एंड थैंक यू.